नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस सब्सक्राइब कर लिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुर्ण सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे हैं यूटूब में सब्सक्राइब कर सकते हैं इस्टाग्राम पर जरूर फोलो कर लिएगा इस्टडी फोर सिविल डॉट सर्विशेज है क्योंकि जब जब इनका जिक्राएगा तो इनके बारे में थोड़ा सा जानना आवश्यक हो जाएगा इन्हें कई नामों से पहले तो पुकारा जाता है अब यहाँ पर आप देखें इन्हें सेप्रोट्रॉप्स के नाम से भी पुकारते हैं इसके अलावा डेट्रिटर्स के तौर पे भी इन्हें बुलाया जाता है और डेट्रिवोरस भी खाहा जाता है फुल मिलाकर मरी वही सड़ी गली जो चीज़ें होती हैं उनको खाकर मत प्रोट्रिशन का रिसाइक्लिंग का प्रोसेस है उसमें इंपॉर्टेंट रोल ले करते हैं यह सब हमने देखा अब इसके बाद आप नीचे प्रोड्यूसर या आट्रोट्रॉप्स को देख रहे हैं तो यह होते क्या है हरे पौधे होते और हरे पौधों का काम क्या है मु can be categorized into two groups अब इसमें दो ग्रूप्स हैं कौन कौन से हैं तो यह नीचे दिया हुआ है floating microorganism and plants यह आप देख रहे हैं rooted plants और floating microorganism मतलब जो green algae वगेर होती है and plants are called phytoplankton चोटे कम मात्रा में रहेंगे तो यह दिखाई नहीं देंगे लेकिन जब इनका पूरा गुच्छा इकठा हो जाएगा तो यह हरे हरे रंगे पानी पर टैवते हुए दिखाई देते they are microscopic organisms मतलब microscope की मदद की बिना आप इन्हें नहीं देख सकते sometimes they are so evident in pond that they make it look green in color पानी का रंग हरा दिखाई देने लगता है जब यह बहुत प्रचुर मात्रा में एक बड़े amount में pond के अंदर या pond के पानी के अंदर पाई जाते अब इसमें spirogyra है यू लो थ्रिक्स है इस तरह के तमाम जीव है आगे चलते rooted plants को देख लेते हैं they are arranged in concentric zones from periphery to the deeper layers यहाँ पे जो periphery वाला पार्ट है वहाँ से लेकर deeper layers तक इनकी उपस्तिती पाई जाती है अब sunlight जहाँ पर जितनी जैसी मिल रही है उसके हिसाब से इनका development होता है three distinct zone of aquatic plants can be seen with increasing depth of water in the following अब यहाँ पे देखिए following order में से पहला तो zone of emergent vegetation है पहला जो इसमें पार्ट है उसे आप देख रहे है और दूसरा वाला जो है यह zone of rooted vegetation है with floating leaves उनकी जो पत्तियां है वो क्या करती है तैरती रहती है बाहर पानी पर तैरती रहती है और वो जो sunlight उने प अगर आप ले रहे हैं तो समुद्रवाला नहीं तो pond के structure को अगर ले रहे हैं उसके ecosystem को base बना रहे है तो उसमें जो pond की weeds होती है उनको आधार बनाया गया है वो आधी डूबी रहती है आधी बाहर रहती है और कभी कभी क्या होता है कि पूरी ही अंदर डूबी रहती है तो जो तैरती हुई पत्तियों वाले पौधे होते हैं उसमें निंफिया का example काफी अच्छा होता है और पानी से पूरा ये cover होते है उपर से और अंदर पत्ते या जो पौधे हैं उनका development होता है तो इस तरह के hydrilla है ने खरपतवार ही कहा जाता है लीट्स की शेड़ी में आते हैं hydrilla, rupia, musk, grass इस तरह की जो चीज़े हैं वो इसमें शाबिल आगे बढ़ते हैं अब यहां पे consumers या जो heterotrops हैं उनको देख लेते हैं तो ये इस प्रकार के जीव होते हैं which feed directly और indirectly on autotrops मतलब यह तो यह सीधे तोर पे autotrops पे निरभर होंगे और नहीं तो indirectly निरभर हों कि pond animals can be classified into following groups चुकि हमने pond को ही आधार बना लिया उसी के चार और सारी explanation जो है वो घूम रही मतलब example भी तो इसमें पहला part आप देख रहे हैं यह जू प्लैंक्टन्स है जिनने की हिंदी में जन्तुपलवक कहा जाता है इसे phytoplanktons होते हैं वैसे ही यह जू प्लैंक्टन्स को रख सकते हैं इस तरह के समय आते हैं और फिर neptons का number आता है इसमें मचलिया है जो कि अपनी इच्छा से पानी में तैर सकती और अंत में जो प्लैनित्थी के निमल्स हैं वो आते हैं और यह एकदम गहराई में रहते हैं जो बैनत होती हैं वहाँ पर रहते हैं इसमें लेकिन जो Sediement सेडियमेंट का जमाँ हो जाते हैं तो वहाँ पर इनकी तादात ज्यादा होती है् फुल मिलाकर जहां से इने नूटीशन विलेगा जहां पर इनके काम की चीज होगी वहीं पर यह जादा पाये जाएंगे इसमें राइजोपस का नाम आता है, राइजोपस भी इसे कहा जाता है, इसके अलावा और भी नामन से पैनिसीलियम है, और यह तालाप की जो एकदम नीचे की गहराई है, वहाँ पर पाये जाते है, अब यहाँ पे function of ecosystem देख लीजे, तो ecosystem और complex dynamic system, they perform certain function, अब इसमें किस प्र आते हैं और हर step पे या हर level पर आगे बढ़ने पर energy धीरे-धीरे करके घड़ती जाती है, 10% वाला rule यहाँ पर लगता है, और second वाला function क्या है, तो यह nutrient cycle है, यहाँ पर आप देख रहे हैं एक क्रम से, ठीक है, energy flow को हमने देखा, nutrient cycle में जो bio, geochemical cycles है, वो सब आते हैं, उनको पर homeostasis को देख रहे हैं आप, तो यह cybernetic भी कहा जाता है, यह इसको कह सकते है, feedback control mechanism, तो pond, lakes, meadows, marshland, grassland, desert and forest are example of natural ecosystem, इसमें बहुत सारे fact एक साथ mix करके दिये हुए, अब यहाँ food chain को पहले देख लीजे, तो food chain में शुरुआत कहां से होती है, energy transfer का दोर चलता रहता है, पहल जितनी भी celestial bodies हैं, आसपास की, वो चक्कर लगाती रहती हैं उसका, तो ऐसे पूरा solar system generate होता है, अब इसमें से जिस planet पर या जिस भी जगा पर organism पाये जाएंगे, या जीवन की उपस्थिती होगी, तो वहाँ पर energy प्राप्त करने के लिए, वो पूरी तरह से उस star पर dependent होग हैं, हला कि aliens की कलपना हम करते हैं, तो ऐसे में sunlight ही एक मात्र सबसे बड़ा energy का source है, हला कि कुछ और sources हैं, लेकिन वो भी indirectly sunlight से जुड़े हुए हैं, तो यहाँ वही दिया हुआ है, transfer of food energy from green plants, जो की producer की भूमिका में होते हैं, through a series of organisms with repeated eating and being eaten, is called a food chain, मतलब यह किसी को खाते हैं और कोई दूसरा इनको खा लेता है, जैसे हरे पौदे जो हैं, वो जमीन से खुराक लेते हैं, मतलब उनका जो nutrient है, उसको खाते हैं, उनकी जड़ों के माध्यम से वो उनके शरीर के अंदर पहुंचता है, और sunlight को यह अपने अंदर absorb करते हैं, उससे पूरा अपना जो photo energy है उसको chemical energy में convert करके अपने अंदर store कर लेते हैं, फिर इन हरे पौदों को कोई vegetarian जीओ है, वो खा लेता है, तो इस प्रकार से उसका पेट भर जाता है, उसको nutrition मिल जाता है, फिर उस vegetarian को कोई तीसरा जो non-vegetarian जीओ है, secondary level का या tertiary level का, वो खाना शुरू कर देता है, तो ऐसे ह होता है, मतलब पहले secondary वाला vegetarian यानि जो primary consumer है, उसको खाएगा, और फिर secondary वाले को खा लेगा, वो उपर वाला level हो जाएगा, तो इसमें energy का flow एक one directional होता है, और उपर जाने पर धीर धीरे करके कम होता जाता है, तो इससे पूरी food chain एक balance में रहती है, तो मनमाने तरीके से आग घेड़ सारी, और छिटपुट कुछ जगों पर उगे हुए, कुछ पेड़, तो पेड़ों को यहाँ पर एड़ नहीं किया गया है, हाला कि उसमें भी पतिया ही होती है, तो टिड़े यानि जो gross आपर होते हैं, वो घास के तिनकों को खाते हैं, और gross आपर को खाते हैं अगर देखा जाए, तो यह eagle, यह साब को खा लेता है, तो आप देख रहे हैं कि इसमें साब भी नॉन-vegetarian है, मेडग भी नॉन-vegetarian है, और eagle जो है, वो भी नॉन-vegetarian है, लेकिन ये एक दूसरे को खा रहे है, बतलब इसमें जो भारी पढ़ रहा है, वो दूसरे को खा ल है तो यह ट्रॉपिक लेबल कहलाते हैं इन द एब एक्जाम्पल ग्रासेजर फर्स्ट एंड इगल रिप्रेजेंट फिफ्ट लेबल यहां जो अभी एकोसिस्टम का एक नमूना देखा मतलब फूट चेंज जो एकोसिस्टम के अंदर है उसका नमूना देखा तो इसमें ग् इन टो इसमें जो इनर्जी का लॉस होता है हम कहते हैं कि 10 प्रतिशत ही अगले वाले लेबल में पहुँच पाती है तो बाकी जो 90 परसेंट है उसका क्या होता है वो हीट के रूप में वहां से बरबाद हो जाती है रिलीज हो जाती है और उस फूट चेंज से बाहर निकल है मतलब उसके काम की नहीं होती है तो इस तरीके से उतनी उर्जा इसमें से हीट के रूप में जाया होती है अगले ट्रॉपिक लेबल को यह उपलब्द नहीं हो पाती है देरफॉर दिन नमबर ऑफ स्टेप सार लिमिटेड इन चेंज इसलिए किसी भी फूट चेंज में चाहे ये वाली ग्रास लेंड की फूट चेंज हो या किसी भी सिस्टम की हो उसमें लिमिटेशन होती है मतलब बहुँ जादा ट्रॉपिक लेबल नहीं पाय जाते है उसके पीछे रीजन यह है एनरजी जितनी दूर तक चलेगी उतने ही ट्रॉपिक लेबल मौजूद अब नीचे देख लेते हैं कि और क्या चीज़ें दी हुई है तो यहाँ पर आटो ट्रॉप्स को आप देखिए यह सबसे महत्पूर्ण होते हैं जो एबायोटिक फैक्टर है वो तो इंपॉर्टेंट ही है क्योंकि सेल का डेवलप्मेंट या जितनी भी जीवन के लिए आ इन पोजीशन पर इंपॉर्टेंस है वो इन हरे पॉधू की है जो कि और टो ट्रॉप्स है यह अपना भूजन खुद बना लेते हैं मिट्टी और सूर्य के प्रकाश से और उसके बाद दूसरों को भूजन उपलब्द कराते हैं अब यहाँ देखें यहाँ आप देख रह अइन प्रकाश से बादन करते हैं दा टोटल रेट आट विज दर रेडियन अनर्जी इस इस टोल भाई द्रॉस प्राइंडरी प्रॉड़क्शन यहाँ पे जीपीप की डिपनीशन दी हुई है इसको ध्यान से देखेगा दा टोटल रेट इट विज्ट प्रेडियन इनर् तो उसमें statement दे देते हैं, कि बताइए कि ये definition सही है या थवा गलत, तो पहचानना आपको आना चाहिए और इसके साथ ये भी दिया हुआ है कि this is also known as total photosynthesis या फिर total assimilation इसी को total photosynthesis के नाम से भी जाना जाता है अब यहाँ पर आप कुछ और चीजों को देखिए मतलब कुछ हिस्सा तो जो energy प्राप्त करता है पौदा उसका अपने metabolism में खर्च हो जाता है उसको खुद भी तो बड़ा होना है, विक्सित होना है, तबी तो आगे जो nutrition का process से उसे complete कर पाएगा तो खुद तो अपने development में use कर लेता है और जो बचा हुआ पार्ट है, वो यहाँ पर store हो जाता है, प्लांट के अंदर और वो net primary production कहलाता है, यानि NPP कहलाता है which is available to consumer और यह उन लोगों को फ्राप्त होता है, जो इन पौदों को खाते हैं यह है पूरा मामला autotrops का अब यहाँ पर herbivorous, carnivorous, omnivorous सबको देख लेते हैं के करके तो herbivorous जो animal होते हैं, इनके बारे में आप देखिए which eat the plants directly यह सीधे-सीधे मनसपतियों को खाते हैं, यानि पौदों को खाते हैं अनकाल primary consumer, और इसलिए इन्हे primary consumer कहा जाता है सबसे शुरुवाती consumer यही होते है इनही को herbivorous भी कहा जाता है, एक्जाम्पल के तोर पे insects हैं, birds रोडेंटस हैं और रिमनेंटस हैं, हालागि जो birds होती हैं या पर इन्सेक्ट होते हैं तो दोनों प्रवितियां पाई जाती है और रोडेंट्स जो है उनके अंदर भी यही नेचर सेम नेचर होता है हलागी इने हर्विवोरस के कटेगरी में यहाँ पर रखा गया है according to NCRT इसके बाद कार्निवोरस को देख लेते हैं यह secondary consumer होते हैं और यह vegetarian नहीं होते हैं if they feed on herbivorous and tertiary consumer if they use carnivorous as their food मतलब कहने का दात पर यह है कि यह जो carnivorous होते हैं यह secondary और tertiary वाले consumer की श्रिड़ी में आते हैं जो secondary वाले हैं वो vegetarian जितने भी organism हैं उनको खा कर अपना काम चलाते हैं और जो tertiary वाले हैं वो secondary वालों को खा लेते हैं तो मतलब एक जो है वो दूसरे को खा रहा है और यही हमारी food chain इसी से nutrition फ्राप्त होता है अब यहाँ पर example की तोर पे आप देख लिए कानिवोरस में बहुत सारे जीवा आएंगे इसमें कुछ ही दिये हुए है जिसे कि frog, dog, cat, tiger यह सब ओम्निवोरस को देख लें तो इसमें सबसे अच्छा example तो हमी लोग है ऐसे animals जो की अपने जीवन के लिए कुछ भी कर सकते हैं कुछ भी का मतलब कुछ भी खा सकते हैं वो plant भी खा सकते हैं और animals को भी खा सकते हैं और कभी-कभी दोनों को mix करके खाते हैं और जादा तरह यह होता है तो इनकी इच्छाओं का कोई अंतनी होता है और इसमें हमी लोग शामिल है बाकी जो जीव हैं वो संतोशी हैं जैसे कि pig और bear इनने जो मिला वो खा कर संतुष्ट हो जाएंगे हालाकि इनकी प्रवित्ती जो है वो omnivores की होती है तो यह हमने देख लिया आभी decomposer एक बार फिर से आ गए इनने देख लीजें दो लाइन में तो take care of the dead remains of organism at each tropic level and help in recycling of nutrients वही पुराना फंडा है मतलब यह nutrients की recycle में मदद करते हैं जितने भी सड़ी गली चीजें होती हैं उनको खा पी कर पचा कर खतम कर देते हैं उनके ओपर अपने enzyme को छोड़ते हैं जिससे कि उनका वो dissolve होने लगते हैं और उनके जो complex particles रहते हैं अब इसमें example की तोर पे bacteria और fungi को ही हम लोग ज़्यादा तर देखते हैं अब यहाँ food chain जो हमने अभी देख रखी food chain का पुरा example देखा उसकी definition देखी तो इसके दो अलग-अलग प्रकार होते हैं अब दो प्रकार कौन-कौन से हैं तो एक तो grazing food chain होती है यहाँ चितर बगेर भी पना हुआ है और दूसरी जो है वो detritus food chain होती है मतलब जो अवसादों पर अपरदों पर आधारित होती है मतलब सड़े गले जो मरे हुए organism है उनको खाने वाले decomposers के माध्यम से वो आगे बढ़ती है तो दोनों को हम देखेंगे सबसे पहले जो grazing food chain है उसको देख लेते हैं जो कि ज़्यादा common है हाला कि जो detritus वाली है वो भी उतनी ही महत्तोपोन है लेकिन उसको बाद मेरे रखे अब इसमें देखिए which is start from green plants ये जो food chain है ये start होती है green plants हरे पौधों से ही शुरू होती है मतलब solar energy जो है वो पहले घास को मिलती है जो कि producer है और घास को खाने वाला टिड़ा है जो कि primary consumer है मेड़क बैठा है इसका इंतजार कर रहा है कि तुम घास खाकर बाहर आओ तो हम तुमें खाएंगे तो उसके बाद मेड़क नहीं से खाया साब को बहुत जाता दोनों pronunciation इसके लिए हो सकते हैं तो साब जो है मेड़क को खा लिया उसके बाद बात जो है वो ऊपर बैठके देख रहा था और वो साब को उठा ले गया तो इस प्रकार से यह जो food chain है यह complete हो गई यह आपने देखा आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट यहाँ पर देखिए यहाँ पर detritus food chain जो है उसके बारे में दिया हुआ है तो यह dead organic matter से start होती है इसमें producer कौन है dead organic matter है हलागि वो भी indirectly sunlight पर ही depend है अब यहाँ देखिए to the detrivorus organism which in turn make यहाँ आप देख रहे हैं which in turn make food for protozoan to carnivores एक्षिक्टरा इसे चित्र के माध्यम से आप यहाँ पर देख रहे हैं यह dead organic matter है जैसे कि fallen leaves जो सड़ी गली पतियां होती है वनस्पती उत्पाद या मरे हुए जीव भी उसमें हो सकते हैं फिर इनको खाने वाला जो primary यहाँ पर consumer इसे देखी एक केचुवा है और केचुवे को खाने वाला मुर्गा और मुर्गे को खा लेता है बाज तो ऐसे पूरा system develop होता है फिर बाज मर गया तो उसके जो शरीर के आउसेस हैं वो फिर से जो सड़े गले पदार्थ है या आउसाद है उनमें तबदील हो जाएंगे फिर उनको विग्टित करने के लिए केचुवे आएंगे और छोटे छोटे जीव आएंगे तो यह system चलत पूर्टिली डिपेंडेंट और शोलर रेडियेशन जो नेचरल एकोसिस्टम होता है या नेचर का एकोसिस्टम है तो वो सनलाइट पर ही डिपेंड करेगा या आप सीधी बात से जानते हैं एक्जांपल के तौर पर फॉरेस्ट ग्रासलेंड ओशियन लेक्स रिवर्स डे इनर्जी कहा कहा से प्राप्त होती है वो दे रखा है एक्जांपल के तौर पर ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट टाइडल एस्टूरीज एंड कोरल रेन यह नेचरल एकोसिस्टम का यहां पर नमूना और परिभाशा हमने देखी मैनमेड जो एकोसिस्टम होता है उसमें क्या है तो dependent on solar energy यह भी solar energy पर ही depend करते हैं अब इसमें agricultural fields हो सकते हैं मतलब खेत हो सकते हैं और aquaculture जो pond है वो भी इसमें आते हैं dependent on fossil fuel यहां आप देख रहे हैं example के तोर पर urban और industrial जो इकोसिस्टम है वो इसमें आता है अब यहां पर food wave को देख लेते हैं food chain को तो हमने देख लिया लेकिन कभी कभी क्या होता है और हमेशा ऐसा होता है हमारे ecosystem में stability को बनाने के लिए नहीं तो अगर एक food chain होती तो आप tumor या producer खतम हुआ तो उसका इस्थान लेने के लिए दूसरा वहां पर आ जाता है या दूसरे से वो अपना nutrition प्राप्त कर लेते हैं अगल बगल वाल तो इस प्रकार से बनता है food wave सीधे तो दो food chain या दो से अधिक या बहुत सारी food chains जो है जो है जब आपस में interact करना शुरू कर देती हैं तो ऐसे बन जाता है food wave और कभी-कभी क्या होता है कि एक food chain का जो organism है वो अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए दोनों ही food chain से जुड़ जाता है एक स्थान से तो जरूरत पूरी हो ही रही थी लेकिन उसका मन नहीं भरा तो दूसरी वाली food chain के भी संपर्क मे आ गया और उससे भी अपना nutrition ले रहा है मतलब मन चाहा nutrition प्राप्त कर रहा है तो अब यहां आप देखें कि ट्रॉपिक लेबल इन एकोसिस्टम यहां देखें ट्रॉपिक लेबल इन एकोसिस्टम और नॉट लीनियर रैदर दे आर इंटर कनेक्टेड यह लीनियर प्रॉस किसी एक सिस्टम के अंदर जितने भी फूट चेंज पाई जाती है उसको इंटर कनेक्ट करने वाला यह पूरा जो जाल होता है उल्जा हुआ जाला होता है इसको फूड वेब कहते हैं और वन अनिमल मेभी अमेंबर आप सर्वल डिफरेंट फूट चेंज और इसी लिए ए फटो फूरा मेकेनिजम क्या है इसको अगर समझना है तो हम एे फूड वेब को समझना होगा उस से हम बहतर तरीके सी इस चीज को जान सकते हैं चेंज तो अलाला अनिम्स या अलग-अलग format के रूप में समझने के लिए हम pyramid बना लेते हैं तो pyramid एक triangular shape का three dimensional figure होता है मतलब 3B में आकरती होती है Mr. के pyramid आप सभी जानते हैं तो ठीक वैसा ही design बना कर हम अपनी ecosystem को बहतर समझ पाते हैं और they are pyramidal in shape and they are of three types इसके तीन प्रकार होते हैं पतलब ecological pyramid जो है वो तीन variety का होता है और कौन-कौन सा होता है उसको हम देखेंगे the producer make the base of pyramid इसमें जो producers होते हैं वो उसका base तयार करते हैं जो भी pyramid हम बनाते हैं उसमें नीचे का base चाहे वो इस तरह का base हो या फिर तिकोना base हो कभी-कभी pyramid उल्टे होते हैं तो उस condition ही तो यह नीचे वाला base है यह producers का होता है और उसके बाद यहां आप देख रहे हैं and subsequent tiers of the pyramid represent herbivores, carnivores and top carnivores levels मतलब इसमें अलग-अलग levels उपर की और बढ़ते जाते हैं जो आधार है वो producer का होगिया उसके बाद जितने भी herbivores हैं उन्हें खाने वाले वो आ जाते हैं फिर herbivores को खाने वाले carnivores आ जाते हैं और फिर उनको खाने वाले जो इनसे भी बड़े वाले मांसाहरी हैं वो आ जाते हैं तो यह system चलता रहता है मतलब बिल्कुल food chain की तरह से ही है लेकिन उसका graphical representation हम इसलिए करते है ताकि उसकी मात्रा और उसको और अच्छे डंग से समझ सके तो पिरामिड यहां पर हमने देखा कि तीन प्रकार के हैं कौन-कौन से हैं और कैसे होते हैं मतलब इनका nature कैसा होता है तो पिरामिड of number पहले देख लेते हैं और इसका जो figure है वो यहां पर बना हुआ है यह दोनों तरह का हो सकता है सीधा भी हो सकता है और उल्टा भी हो सकता है तो इसकी definition देख लीजे जैसा इसका नाम है वैसा ही इसका काम है यह करता क्या है तो organism का number बताता है मतलब इसके साहरे हम जो representation देते हैं उससे हमें मालूम होता है कि जो organism है वो कितनी संख्या में है और मतलब जितने tropic level उस pyramid के अंदर पाया जा रहे हैं तो प्रतेक level में कितने मात्रा में organism मौझूद है ज़े कि producer की संख्या कितनी है primary consumer कितने है secondary वाले कितने है ऐसे हम लोग देखते है तब pyramid of number of an ecosystem can be upright as well as inverted in shape यह upright भी हो सकता है और inverted shape का भी हो सकता है अब यह ecosystem कैसा है इस पर depend करेगा for example देखे यहाँ पर बता दिया गया for example in a grassland the number of grasses is more than the number of herbivores जो herbivores जीव है जो कि घासों को खा कर अपना पेड भरते है तो क्या वो घासों की संख्या की जितने हो जाएंगे घास की तादात जादा होगी तो grasses यहाँ जादा होती है यानि producer का amount जादा है और उन पर आशुत रहने वाले जो primary consumer से उनका amount तुलनात्मक रूप से कम है तो इसलिए यहाँ पर सीधा pyramid बनता है मतलब सीधा जैसे triangular shape का आपका pyramid होता है वैसा बनता है नीचे आपका घास वाला area रहेगा जो कि producer है उसके उपर क्रमशय है जैसे जैसे हम उपर जाएंगे तो इसका आकार कम होता जाएगा मतलब यह triangular shape यह आगे सी गुड़ता जाएगा तो मात्रा कम होती जाएगी मतलब घास खाने वाले जीवों की मात्रा घास की तुलना में कम है और घास खाने वाले जो vegetarians है उनको खाने वाले जो non vegetarian है यानि secondary consumer है उनकी तादात vegetarian की तुलना में कम होती है और जो tertiary consumer है उनकी तादात सबसे कम होती है तो सबसे उबर उनको रखा जाता है तो grassland का जो pyramid है वो कैसा होगा ये pyramid of number तो हई है उसके साथ साथ ये सीधा है अब इसके बाद आप देखें यहाँ और भी example है जैसे कि माल लीजे ecosystem जो है वो grassland का नहीं बलकि एक forest का है जंगल का है तो यहाँ जो pyramid of number होगा वो inverted shape का होगा यानि उल्टा होगा सिर के बल खड़ा रहेगा कुछ ऐसे अब यह नीचे चितर भी देख लिया जाएगा तो यह नीचे वाला shape मतलब producer से यहाँ कम हो जाते है और उन पर आश्रत रहने वाले जो consumers है वो ज़्यादा होते है जैसे कि अब यहाँ देखें कि जो pyramid है इसमें number के हिसाब से देखा जाए तो herbivorous are more than primary producers जितने पेड़ और बनसपतियां वहाँ है उससे कहीं जादा वहाँ herbivorous पाये जाते है मतलब शाकाहारी जीवों की तादात उससे कहीं जाता है और उन शाकाहारी जीवों को मार कर खाने वाले जो जंगली जीवों है उनकी तादात उनसे भी जाता है तो इसलिए पिरामिड यहाँ पर उलट जाता है अब यह दिया हुआ है अब example की तोर पर यहाँ और भी दिया हुआ है जिसे कि as you may observe that many caterpillars and insects feed on a single tree तो बहुत सारे कीडे में पोड़े सिर्फ caterpillar नहीं इस तरह के बहुत सारे insects जो होते है वो एक अकेले पेड़ पर आश्रत होते है तो इसलिए यहाँ पर प्रोडूसर एक अकेला पेड़ है और बाकी उसका उभोग करने वालों की तादाद जो है वो हजारों की संख्या में हो सकती पिरामिड अप नमबर फार पैरासिटिक फूट चेन is always inverted and is spindle shape मतलब जो पैरासिटिक फूट चेन होती है उसके अंदर अगर पिरामिड अप नमबर आप ड्रॉ करेंगे तो वो हमेशा inverted shape का होगा मतलब वहाँ अगर आप देखें तो जो पैरासाइट्स होते हैं वो जिस चीज को चूसते हैं जिससे अपना portion प्राप्त करते हैं वो हमेशा कम होती है और उसकी तुलना में जो पैरासाइट्स होते हैं उनकी तादात ज्यादा होती है तो प्रोड्यूसर घटेगा तो निश्चत रूप से पिरामिड जो है वो inverted हो जाएगा अब यहाँ जो चित्र है उसको देख लीजे सीधा बना है यह ग्रासलेंड का है इसमें आप राइट पिरामिड के तौर पे से आप देख रहा है और इन्वर्टेट शेप का जो है उससे भी देख लीजे पिरामिड प बाइवमास क्या है तो इस रिप्रेजेंट टो टोटल स्टैंटिंग क्रॉप बाइवमास एटीज टौपिक लेवल ठीक है इसको आप जैसे यूनिट के तौर पे लेना चाहे इन In most of the terrestrial ecosystem, the pyramid of biomass is upright. ये ध्यान दीजेगा, कभी-कभी क्या होता है न, ऐसे प्रशन पूछ लिये जाते हैं, कि जो terrestrial ecosystem है, वहाँ पे biomass का pyramid कैसा होना चाहिए? सामाने परिस्तितियों में. तो जादा तरिया जो सामाने परिस्तिति होती है, उसमें upright ही होता है, inverted नहीं होता है. और in case of aquatic ecosystem, तो इसमें ये inverted होता है. जादा तर जो इस्तितिया है, बहुत अपवाद इकठा हो जाएगा, तो अलग चीजे. नहीं, तो जादा तर जो aquatic ecosystem होता है, वहाँ पर biomass का pyramid, inverted shape का होता है, example के तोर पे यहाँ बता दिया गया. In a pond, phytoplanktons are the main producers, they have very short life. जो phytoplanktons होते हैं, वो main producer होते हैं, मतलब उनी पर आश्रित छोटी मशलियां होती हैं, फिर उन छोटी fishes को खाने वाली बड़ी वाली होती हैं, और बड़े-बड़े जीव, इस तरीके से जो food chain हैं, वो आगे बढ़ती हैं, मतलब pond का पूरा ecosystem तयार होता है, तो इसमें जो जीवाद दूसरा आजाता है, तो इससे इनकी आबादी बढ़ नहीं पाती है, जितने पैदा हो रहे हैं, उतने मर रहे हैं, तो अब बताईए इसमें जो population है, वो balance condition में रहेगी, ना कम होगी ना बढ़ेगी, तो इनकी तादात सीमित होती है, और इसलिए बताया गया है, इनकी ओपर आश्रित रहने वाले जो हर्वी वोर्स है, उनका अमाउंट इनकी तुलना में हमेशा ही ज्यादा होता है, यह हमने देख लिए, आगे चलते हैं, यहाँ देखिए, यह कलरफूल तरीके से दर्शा दिया गया है, इन्वर्टेट शेप में कैसा बनता है, और इ यानि की छोटे छोटे जीव होते हैं, और इन छोटे जीवों को खाने वाली छोटी छोटी मशलियां होती हैं, जो कि सेकेंडरी कंज्यूमर है, और फिर इन छोटी मशलियों को खाने वाली बड़ी मशलियां होती हैं, जो कि टर्शेरी कंज्यूमर है, सिर्फ मशलियां ही इसके अलावा जितने भी पानी में रहने वाले जीव है वो भी इसमें शामिल हो जाते है और यह आपका terrestrial ecosystem का है यहाँ आप देख रहे हैं कि हरे पौदों की तादात कहीं जादा है और उन पर आश्रित रहने वाले जो हर भी बोरस है मतलब हरे पौदों की तुलना में कम है तो इनका जो amount है यहाँ सिकुड के pyramid जो है वो एकदम upright shape का है इसके बाद इनके उपर आश्रित रहने वाले यह secondary हो गए और अंत्विया भालू को आप देखी रहे है यह tertiary है तो इस तरीके से हमने pyramid of biomass को देखा अब लास्ट जो है इसमें pyramid of energy है इसको देख लेते हैं तो this pyramid represents the total amount of energy at each tropic level हलाकि energy के distribution पर चलचा हमने पीछे भी की थी कि जब हम लोग आगे के tropic levels में बढ़ते हैं यानि आगे step बढ़ाते हैं तो उसमें देखते हैं कि energy का level कम हो रहा है मतलब जितनी energy green plant प्राप्त करते हैं sunlight से उतना जो हर्वी बोरस हैं उन्हें ही प्राप्त कर पाते हैं उससे कम energy उनको मिलती है मात्री 10% उसका और जो हर्वी बोरस हैं उनका भी मतलब उनके अंदर जितनी store energy है उसका भी मात्री 10% ही आगे बाला जो secondary consumer है उसको प्राप्त होती है ऐसे ही आगे चलते चलते वो कम होती जाती तो वही बताया गया है कि this pyramid represents the total amount of energy at each tropic level energy is expressed in term of rate such as kilo calorie per unit area per unit time यहाँ per unit area और per unit time को आप देख रहे हैं यहाँ पिर calorie per unit area और per unit time एक्जामपल के तौर पर आप देख लीजे क्योंकि यहाँ unit से जादा important यह है कि यह दिखता कैसा है मतलब बनता कैसे है तो in a lake autotrop energy यहाँ देख रहे हैं आप is 20,810 kilo calorie per unit है उसे आप देख रहे है energy pyramids are never inverted and always upright एक छोटा से example आपको lake में जील का दे दिया गया और lakes के पिशे में अंदर का उसका ecosystem है उसके संबंद में energy का flow आपको दिखाया गया अब यहाँ पर यह बताया गया है कि energy का जो pyramid है वो हमेशा सीधा होता है upright होता है वो कभी भी inverted नहीं हो सकता है यह ध्यान दिजएगा अब यहाँ पर figure draw किया गया है उसमें यह दर्शाय गया है उस तो इनके metabolism में खर्च होती है और बाकी इनके अंदर store हो जाती है फिर इनको खा कर primary consumer जो है वो उसका मात्रे 10% ही प्राप्त करते है फिर उसके बाद जो secondary है वो उसका भी एक प्रतिशत प्राप्त कर पाते है मतलब 10% वाला rule हर जगा लागू होता है यह आपने देखा आगे बढ़ते हैं यहाँ पर आप देखें ecological efficiency को इसी ecosystem के tropic structure से एक चीज clear हो जाती है कि amount of energy decreases at each subsequent tropic level यह हमने पीछे देख लिया है मतलब उट जा जो है वो लगातार घटती जाती है अब इसमें दो reason कौन कौन से है तो at each tropic level या at each tropic part of available energy is lost in respiration और used up in metabolism होता यह है कि respiration के थूँ जो energy है वो loss हो जाती है heat में तबदील होके बाहर हो जाती है या फिर metabolism में इस्तेमाल हो जाती है तो इसकी वज़े से उसका ख्षय हो जाता है लेकिन जैसे भी होता है दोनों ही तरीके हो सकते है जैसे भी हो energy का जो loss है वो बड़े पैमाने पर होता है और दूसरा reason क्या हो सकता है तो part of energy is lost at each transformation that is when it moves from lower to higher tropic level as heat energy transformation की वज़े से भी ऐसा होता है अब यहाँ पर यह बताया गया यह ecological efficiency को नापते कैसे है तो असल में ecological efficiency एक ratio है bit with the amount of energy acquired from the lower tropic level and the amount of energy transferred from higher tropic level is called ecological efficiency दोनों के बीच का जो ratio है जब हम निकालते हैं तो वो ecological efficiency कहलाता है अब यहाँ पर लिंडमैन नाम के एक जो scientist है उनका नाम दिया हुआ है in 1942 इन्होंने define किया था these ecological efficiencies for first time and proposed 10% rule और उन्होंने ही 10% rule दिया था example के तोर पे autotrop produce autotrops जो है वो अगर 100 calorie उर्चा को produce कर रहे हैं इतनी energy वो अपने अंदर से produce कर सकते हैं तो herbivores जो है वो सिर्फ उसमें से 10 calorie ही प्राप्त कर बाएंगे बाकी जो है वो heat के रूप में बरबाद हो जाएगा और उसके बाद जो carnivores है जो कि herbivores को खाएंगे तो carnivores जो है उनको अगर energy प्राप्त होगी तो वो सिर्फ एक calorie होगी यहाँ जो 10% वाला rule है उसके हिसाब से मतलब 10 का 10% ऐसे however there may be slight variation in different ecosystem and ecological efficiencies range from 5 to 35% कहने का ताथ पर यह है कि यह lindman का सामाने concept है मतलब general condition में ऐसा ही होता है लेकिन कई बार और हमेशा ही ecosystem हमेशा एक जैसे नहीं होते हर ecosystem एक जैसा हो या फिर आपस में समानता हो सारे process एक जैसे हो यावशक नहीं है तो इसलिए energy में भी variation हो सकता है यावशक नहीं है कि 10% एकदम to be exact उतना ही प्राप्त उससे कम भी हो सकता है उससे जादा भी हो सकता है इसलिए ecological efficiency की जो range है वो अलग-अलग ecosystem को ध्यान में रखते हुए पांच से लेकर पैंटिस के बीच में vary करती है और ecological efficiency also called lindman efficiency इसको lindman efficiency भी कहा जाता है क्यों कहा जाता है वो आप जानते है इसके बाद आप देखें aquatic ecosystem के characteristics ठीक है अब इसमें हम लोग fresh water ecosystem को देखेंगे और बाकी जो mangrove और asturian ecosystem है उसको भी आगे देखने के कोशिश करेंगे फिलाल इस lecture में इतना है तब तक के लिए नमस्कार